बचपन में हम में से अधिकांश भाई बहनों या दोस्तों के साथ घूरने वाली प्रतियोगिताएँ करते थे। आप बिना पलक झपकाए कब तक घूर सकते हैं? तुम्हारी आँखें जल गईं और पानी आ गया और अंत में तुमने हार मान ली। पलक झपकाए बिना बहुत लंबे समय तक चलना इतना मुश्किल क्यों था? वास्तव में आपको पलकें झपकाने की आवश्यकता क्यों है? पलक झपकना दो मुख्य कारणों से आवश्यक है: धूल के कणों को साफ करना और नेत्रगोलक को चिकनाई देना। भले ही आप शायद इसे नोटिस नहीं करते हैं, औसत व्यक्ति एक मिनट में लगभग पंद्रह बार पलकें झपकाता है। औसत ब्लिंक गति थकान और दवा के उपयोग जैसी कई चीजों से प्रभावित हो सकती है। मानव मस्तिष्क पलक झपकने की अनदेखी करने में सक्षम है, जिससे आप दुनिया का निरंतर दृष्टिकोण रख सकते हैं। आपकी आँसू फिल्म पलक झपकना आपकी आँसू फिल्म को पोंछता है और नवीनीकृत करता है, हमारी आँखों की पुतलियों को कवर करने वाली चिकनी, नम परत। आपकी आँसू फिल्म और आँसू पानी, तेल और बलगम और लाइसोसोम जैसे सैकड़ों अन्य घटकों, जो प्राकृतिक एंटीबायोटिक दवाओं की तरह कार्य करते हैं, से बने होते हैं। आँसू फिल्म में कॉर्निया में कोशिकाओं को पोषण देने के लिए कई पोषक तत्व और अमीनो एसिड भी होते हैं। आँख के सामने स्पष्ट गुंबद जैसी संरचना। अपनी आँखों को चिकनाई रखने के अलावा आँसू फिल्म भी प्रकाश को ठीक से ध्यान केंद्रित करने के लिए कॉर्निया के शीर्ष पर लगभग पूरी तरह से चिकनी ऑप्टिकल सतह बनाने में मदद करता है। वायुमंडल से कॉर्निया में ऑक्सीजन स्थानांतरित करता है, क्योंकि इसे सीधे वितरित करने के लिए कोई रक्त वाहिकाएँ नहीं हैं। लाइसोसोम और अन्य जीवाणुरोधी एंजाइमों की उपस्थिति के कारण संक्रमण को रोकता है। मलबे को धोता है। सतह पर चोट लगने पर सफेद रक्त कोशिकाओं के लिए एक मार्ग प्रदान करता है। आपकी पलकें यहाँ एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। अपनी आँखों की रक्षा करने और सोते समय चीजों को अंधेरा रखने के अलावा उनमें कई ग्रंथियाँ होती हैं जो पलक झपकते समय आपके आंसुओं के घटकों को स्रावित करती हैं। पलक की थोड़ी क्षैतिज गति भी होती है जो मलबे को पंक्टा, आँसू नलिकाओं की ओर धकेलती है। आँखों के कोनों में छोटे उद्घाटन जिनके माध्यम से आँसू बहते हैं, फिर आँसू मलबे को बहा देते हैं। पलक झपकना और आपका मस्तिष्क। जबकि पलक झपकने के ये कारण अच्छी तरह से स्थापित है, शोध ये भी बताते हैं कि आप अपने मस्तिष्क के लिए पलक झपक सकते हैं। वैज्ञानिकों का अनुमान है कि पलकें दृश्य उत्तेजनाओं के बिना एक संक्षिप्त मानसिक आराम प्राप्त करने का एक तरीका है। एक अध्ययन में पाया गया कि हम जिन सटीक क्षणों को पलक झपकाते हैं, वे यादृच्छिक नहीं हो सकते हैं। हम वास्तव में बहुत अनुमानित समय पर पलक झपका सकते हैं। उदाहरण के लिए, पढ़ते समय अधिकांश लोग एक वाक्य के अंत में पलकें झपकाते हैं। जब लोग भाषण सुनते हैं तो वे पलक झपकते हैं जब वक्ता बयानों के बीच रुक जाता है। और जब लोग एक वीडियो देखते हैं तो वे पलकें झपकाते हैं जब वीडियो पर कार्रवाई एक पल के लिए पिछड़ जाती है। शोधकर्ताओं ने ये भी पाया कि जब लोग आपस में जुड़ते हैं तो मस्तिष्क के कुछ क्षेत्रों में मानसिक गतिविधि बढ़ जाती है जो तब कार्य करती है जब मन जागने की स्थिति में होता है।